हेलो फ्रेंड्स, यह न्यूज़ आर्टिकल है नव भारत छत्तीसगढ़ की 10 फरवरी 2021 की। आइए जानते हैं किस यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है यह न्यूज़ आर्टिकल। कॉलेज में परीक्षा की तैयारी, आज से ऑनलाइन आवेदन। तो दोस्तों, जो भी हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग के स्टूडेंट्स हैं, ये वीडियो, ये न्यूज़ उनके लिए है। इसमें बताया गया है, हेमचंद यादव विश्वविद्यालय दुर्ग द्वारा सेमेस्टर व वार्षिक परीक्षाओं की तैयारी शुरू हो गई है। सेमेस्टर परीक्षाओं के लिए ऑनलाइन आवेदन 10 फरवरी से भरे जाएँगे, अर्थात आज से। इसके तीन दिन बाद प्राइवेट ग्रेजुएट व पोस्ट ग्रेजुएट परीक्षाओं के लिए आवेदन मंगाए जाएँगे। फिर एक हफ्ते बाद नियमित परीक्षार्थियों के लिए फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। आवेदन भरने की पूरी प्रक्रियाएँ एक मार्च तक पूरा कर लेने का लक्ष्य रखा गया है। उम्मीद है कि परीक्षाएँ ऑफलाइन होगी, जिसके लिए शासन के दिशा निर्देश का इंतज़ार है। कोरोना काल के चलते पिछले वर्ष कुछ विषयों को छोड़कर बाकी सभी परीक्षाएँ स्थगित कर दी गई थी। वर्तमान शैक्षणिक सत्र में अब तक कॉलेज नहीं खुल पाई है, पढ़ाई केवल ऑनलाइन कराई जा रही है। परीक्षा की तिथि को लेकर छात्र छात्राओं में ऊहापोह की स्थिति बनी हुई थी। अब परीक्षा के लिए आवेदन मंगाए जाने के बाद स्थिति स्पष्ट होने लगी है। हालाँकि आवेदन भरने की तिथि अन्य वर्षों की तुलना में काफ़ी पिछड़ गई है। कोरोना काल में कॉलेज नहीं खुलने से प्रायोगिक कार्य छात्र छात्राओं के लिए मुसीबत बना हुआ है। ये छात्र छात्राएँ अब तक कॉलेज के लैब में एक भी प्रयोग नहीं कर पाए हैं। हेमचंद यादव विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर अरुण पलटा ने बताया कि परीक्षाओं की तैयारी शुरू कर दी गई है। पहले सेमेस्टर परीक्षा के लिए 10 फरवरी से आवेदन भरे जाएँगे, उसके बाद प्राइवेट, फिर रेगुलर स्टूडेंट परीक्षा फॉर्म भरेंगे। पूरी प्रक्रियाएँ एक मार्च तक पूरा करने की कोशिश होगी और आपकी जो एग्जामिनेशन है, जहाँ तक लग रहा है कि ऑफलाइन होने की संभावना है और इसके लिए शासन के गाइडलाइंस का इंतज़ार है। साथ ही आपकी एग्जामिनेशन गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ऑफलाइन कराई जा सकती है। अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है, अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। 10 फरवरी आज से आपकी फॉर्म भरने की डेट शुरू हो गई है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।